आज का जो केक है एकदम यूनिक है। आज हम बनाएंगे एक पेंटिंग केक, और पेंटिंग भी केक के ऊपर नहीं करना है, केक के साइड में करना है, वो भी एयर ब्रश यूज़ करके, ठीक है। तो एंड उसके बाद वो fault line cake बनेगा। तो वीडियो को एंड तक देखिए, बहुत कुछ आप लोगों को सीखने को मिलेगा। और ये वन किलो का केक है, टॉल केक है। तो इसके लिए मैंने क्या किया है, सिक्स इंच केक पैन में मैंने जो बैटर है उसको पोर करके हाइटेड वाला केक स्पॉन्ज बेक किया था। पाइनएप्पल केक है तो जैसे फ्रॉस्टिंग होता है आप क्रश यूज़ करिए नॉन डेयरी व्हिपिंग क्रीम के ऊपर स्प्रेड करने के बाद, एंड then मैंने पाइनएप्पल का चंक्स भी यूज़ किया है, ठीक है। तो क्रीम को कैसे व्हिप करना है वो जानना है तो उसके रिलेटेड वीडियो मैंने डाला हुआ है, वो जाके ज़रूर चेक करिए, आपको हेल्प मिलेगा। एंड मैंने जो स्पॉन्ज बेक किया था ना उसको फोर लेयर्स में कट किया था, और उसके बाद नॉर्मली जैसे हम लोग फ्रॉस्टिंग करते हैं ना वैसे ही करना है। एंड सोक करने के लिए स्पॉन्ज को मैंने जो पाइनएप्पल क्रश है ना उसमें पानी डाल के उसको डाइल्यूट किया था, ठीक है। तो ये तो हो गया हमेशा जैसे करते हैं। तो अभी थोड़ा सा क्रीम लेके इसको क्रम कोटिंग भी करना है। और ये जो पेंटिंग है ना, बहुत बड़े एक कोई पेंटर है, उनका पेंटिंग को मुझे बनाना था केक के ऊपर। उनके जैसे तो नहीं बन पाएगा क्योंकि वो बहुत ही बड़े पेंटर हैं, उनका नाम भी प्रोनाउंस करना बहुत डिफ़िकल्ट है। और टॉल केक है तो मैंने एक डावल भी वहाँ पे अभी डाला, आप देख सकते हो बीच में सेंटर में। और तो अभी मैं कर रही हूँ केक को कवर। तो पीच कलर में मुझे ये केक को बनाना था, जो डिज़ाइन मुझे क्लाइंट ने दिया था पीच कलर था उसमें। तो पहले पीच कलर में मैं पूरा केक को अभी कवर कर रही हूँ, ठीक है। तो बहुत पतला सा लेयर अभी क्रीम का लगा रही हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं लगा रही हूँ, क्यों वो मैं आगे आपको बताऊँगी। तो जैसे कि मैंने बताया ये पेंटिंग जो है ना बहुत ही बड़े फेमस पेंटर है, मैंने गूगल किया तो मुझे वो मिला। तो एग्जैक्टली उनके जैसा रेप्लिका करना तो मुश्किल है, तो मैंने अपने हिसाब से किया है और एयर ब्रश यूज़ करके मैंने किया है। तो जैसे आप देख सकते हो एक पतला सा लेयर क्रीम का मैंने लगा दिया है, ठीक है। अब क्या करेंगे, फिनिशिंग थोड़ा बहुत देंगे, बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, बाद में वो हो जाएगा। जहाँ पे भी थोड़ा सा गैप दिख रहा है ना वहाँ पे आप उसको क्रीम दे के कवर कर लीजिए। तो बीच का पोर्शन में ना थोड़ा क्रीम अच्छे से लगा के उसको कवर करिए। और ये है ना एयर ब्रश कलर, ठीक है। एयर ब्रश मशीन के लिए उसका कलर अलग आता है गाइस, तो वो कलर ज़रूर यूज़ करिए, अदरवाइज़ आपका एयर ब्रश मशीन ख़राब हो जाएगा। और ये है एयर ब्रश का जो मशीन, ठीक है। और वहाँ पे कलर डालते हैं और ये जो दिखा रहे हो ना उसको स्लाइड करेंगे तो वो कलर निकलता है। और और एक होता है उसका कंप्रेसर रहता है, उसके थ्रू ये यूज़ होता है। तो अकॉर्डिंग टू जो पेंटिंग ना, पहले ब्लू कलर से मैं जो केक के साइड का जो मिडिल पोर्शन है वहाँ पे एयर ब्रश कर रही हूँ। अच्छा गाइस, क्या होता है ना, जब whipped cream cake के ऊपर हम लोग एयर ब्रश करते हैं तो थोड़ा टाइम के बाद जो कलर है ना फेड आउट हो जाता है, तो ये आप ध्यान में ज़रूर रखिए। तो थोड़ा सा डार्क कलर का मैं अभी कर रही हूँ।
जिस पेंटर का पेंटिंग मुझे ये केक के ऊपर बनाना था उनका नाम मैं अभी साइड में वो लिख दूंगी, आप लोग गूगल कर सकते हो, क्योंकि वो नाम प्रोनाउंस करना रियली डिफ़िकल्ट है। Vincent van G O G H है, बट वो प्रोनाउंसिएशन शायद हॉ या कुछ तो होता है, तो नाम मैं साइड में दे दूंगी, आप देख लीजिए। और आप साइड में देख सकते हो मोबाइल में मैंने निकाल के वो डिज़ाइन रखा है, जो भी डिज़ाइन क्लाइंट ने दिया था अकॉर्डिंगली ही मैं कर रही हूँ। तो जैसे देख सकते हो बीच में थोड़ा सा डार्क कलर मैं दे रही हूँ, तो वो भी डिज़ाइन में था। तो धीरे धीरे करके ना आपको एयर ब्रश से ये करना है, क्योंकि डायरेक्ट क्रीम के ऊपर करने जाओगे ब्रश से तो वो अच्छे से नहीं होगा, स्मूथ नहीं दिखेगा, ठीक है। तो अभी थोड़ा सा ब्लैक कलर से भी कर रही हूँ। तो ये करने के बाद ना थोड़ा सा फेड आउट ज़रूर होगा, क्योंकि क्रीम है तो क्रीम क्या करता है ना, क्रीम कलर को एब्जॉर्ब कर लेता है, तो इसीलिए लाइट होता है। तो मैं पहले एक तो जैसे कैनवस रेडी कर रही हूँ, उसके बाद पेंटिंग करूँगी। तो ये बीच बीच में येलो कलर का भी मैंने दिया था, वो सूट होना नहीं हो पाया, तो ऐसे येलो भी दिया था। अभी उसके बाद ना जो डिटेलिंग करने के लिए अभी मैं ब्रश का यूज़ कर रही हूँ, तो जो डिज़ाइन है उसी के हिसाब से कर रही हूँ। तो रफली ऐसे मैंने पहले बना दिया, ठीक है, क्योंकि ये फेड आउट होगा जैसे मैं बता रही हूँ। तो फेड आउट जैसे हुआ ना, मैंने और थोड़ा भी अभी एयर ब्रश किया जो जो जगह पे मुझे जैसे जैसे डिटेलिंग चाहिए था। ओके, तो ब्रश के हेल्प से जो यूज़ करोगे कलर, वो नॉर्मल आपका जेल कलर है, उसको आप डाइल्यूट कर लीजिए आइदर वोडका से और इवापोरेक्स से। ओके, तो अभी मैं थोड़ा सा और डिटेलिंग कर रही हूँ। अभी डिटेलिंग करने के बाद क्या करना है, सेम पाइपिंग बैग लेके जिसमें मैंने पीच कलर लिया था, ऐसे रफली एक जिगजग मोशन में ऊपर के पार्ट में मैं क्रीम अप्लाई कर रही हूँ, जैसे हम लोग fault line cake जैसे बनाते हैं सेम उसी वे में। ओके, तो ये पहले आप एक आउटलाइन दे दीजिए, फिर उसको फिल करना है जो जितना भी पोर्शन गैप में रहेगा, ठीक है। अब थोड़ा सा क्रीम ऊपर भी लगाएंगे, क्योंकि ऊपर भी मैंने ज़्यादा क्रीम नहीं लगाया था। अब फिनिशिंग के लिए वो चाहिए, नहीं लगाओगे तो क्या होगा, बहुत पहले से कल क्रीम लगाया हुआ है ना, तो उसको जब स्मूथन करने आप जाओगे तो वो बहुत रफ दिखेगा, फिनिशिंग अच्छा नहीं आएगा। अब फॉल्ट लाइन को कंप्लीट करने के लिए नीचे भी मैं जिगजैग वे में क्रीम लगा रही हूँ। तो पहले आउटलाइन कर लेना है, कहीं पे थोड़ा सा ज़्यादा ऊपर ले लीजिए, कहीं पे नीचे ले लीजिए, वैसे ही करना है जैसे नॉर्मल fault line cake बनाते हैं। अगर प्रॉपरली कैसे बनाना देखना है ना, तो मैंने पहले भी वीडियो अपलोड किया है, वो जाके आप चेक कर सकते हो, ठीक है। अब इसको क्या करेंगे, धीरे धीरे करके स्मूथन कर देंगे।
देखेंगे कि अंदर जो पेंटिंग हम लोगों ने किया हुआ है ना वो ख़राब नहीं होना चाहिए, वो डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए। तो मैं जैसे कर रही हूँ ना, हल्के हल्के हाथ से करना है। अभी टॉप पार्ट को भी स्मूथन कर लेना है और ऊपर का करने के बाद नीचे का जो पोर्शन है उसको भी स्मूथन करना है। तो गाइज़ अगर आपको ना ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस देखना है ना तो मैंने बहुत सारा शेयर किया हुआ है, चैनल में मेरा है, आप जाके देख सकते हो। एक से बढ़कर एक यूनिक केक डिज़ाइन मैंने शेयर किया है, ऐसे नॉर्मल केक नहीं किया है कुछ भी, तो ज़रूर चेक करिए और आप लोग उसको रेप्लिकेट कर सकते हो, ठीक है। तो अभी ये फॉल्ट लाइन दिख रहा है, जहाँ पे भी स्मूथन नहीं हुआ है, हल्के हाथ से आप धीरे धीरे करिए। और ये होने के बाद अब क्या करेंगे, जैसे कि मैंने पहले भी बताया ना, कलर फेड आउट होता है, तो उसको मैं अगेन अब रीटच कर रही हूँ। जहाँ जहाँ पे मुझे लग रहा है कलर निकल गया है या फिर सबटल हो गया है थोड़ा सा, तो वहाँ पे अगेन मैं रीटच कर रही हूँ। बट अभी क्या कर रही हूँ, ब्रश के हेल्प से। अभी आप एयर ब्रश नहीं यूज़ कर सकते। अभी अगर आप एयर ब्रश यूज़ करोगे तो क्या होगा, ऊपर जो क्रीम और नीचे जो क्रीम लगा है वो उसमें कलर जाएगा और वो ख़राब दिखेगा, ठीक है। तो एक बार एयर ब्रश यूज़ करके क्रीम लगाने के बाद अगर आपको कुछ भी रीटच करना है तो आप नॉर्मली उसको हाथ से, पेंट ब्रश से आप वो कर सकते हो। अब अकॉर्डिंग टू डिज़ाइन ना, जहाँ पे भी फॉल्ट लाइन था वहाँ पे गोल्ड लस्टर डस्ट से पेंटिंग, मतलब उसको आउटलाइन किया गया था। तो मैंने गोल्ड लस्टर डस्ट में थोड़ा सा इवापोरेक्स ऐड करके वहाँ पे अभी वो आउटलाइन दे रही हूँ, ठीक है। तो नीचे भी देना है, ऊपर भी देना है, एकदम टॉप में भी देना है, एकदम नीचे भी देना है। वीडियो अगर आप लोग अभी तक देख रहे हो एंड यूज़फुल लगा हो आप लोगों को तो ज़रूर एक लाइक दीजिए। आप लोगों का लाइक से मुझे बहुत एनकरेजमेंट मिलता है एंड आगे काम करने के लिए और अच्छा अच्छा काम दिखाने के लिए, आप लोगों को भी सिखाने के लिए भी बहुत मन होता है। ओके, तो ऐसा वाला केक मुझे नहीं लगता यूट्यूब में पहले कोई शेयर किया हुआ है। मैंने भी पहली बार ही बनाया और अपने एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ अभी शेयर कर रही हूँ। एंड थोड़ा सा गोल्ड जो पर्ल आता है, शुगर पर्ल्स, वो भी मैंने दिया एंड जो हैप्पी बर्थडे का टैग लगाया और उसके साथ ये केक कंप्लीट हो गया। तो I hope आप लोगों को अच्छा लगा होगा। So till we next time, bye, take care.